जय माता दी दोस्तों, आज की वीडियो दीपावली पूजा से संबंधित होने वाली है। हमें कितने दिए जलाने हैं और कौन से दिए घी के होंगे, कौन से तेल के होंगे। माता रानी और भगवान गणेश की पूजा इस दिन की जाती है। लेकिन दोस्तों इनके साथ में आपको धन्वंतरी देवता, कुबेर देवता, इन सभी देवी देवताओं की पूजा करने का विधान है। तो हमने यहाँ पे सुपारी पे धन्वंतरी देवता को बनाया है, ये कुबेर देवता हैं और इनके साथ में भगवान विष्णु की पूजा करना ना भूलें आप। कलश हमें ज़रूर लगाना होता है और कौन-कौन से पाठ करने हैं, कौन से मंत्रों का जप करना है, कैसे हमें पूजा की सभी तैयारी पहले से करके रख लेनी है। अपने सभी गोमती चक्र, सिक्के सबको आपको पहले से साफ सुथरा करके चौकी पर लगा लेनी है। तो आइए फटाफट से पूजा की सामग्री देख लेते हैं। यहाँ पर ये है पूजा की थाली। तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं, ये है अक्षत पूजा में चढ़ाने के लिए। सफ़ेद अक्षत है। कई लोगों ने पूछा था मैम पीले ही अक्षत चढ़ाने हैं, तो सफ़ेद भी आप चढ़ा सकते हो। ये है हल्दी, जो कि हर पूजा में बहुत ही शुभ मानी जाती है। इसी हल्दी से आप चावल को कलर कर सकते हो। और हमने ली है रोली और यहाँ पर अष्टगंध तिलक और ये है सिंदूर। तो ये सारी चीज़ें तिलक करने के काम में आती हैं। और ये है हमारा भीमसेनी कपूर और धूप। तो देखिए सभी चीज़ें आपको अपने पूजा में पास में रखनी होती हैं। और यहाँ पर जल से भरा पात्र एक आपको लेना है और उसमें आचमन हमने लिया है और कुश घास। तो देखिए कुश घास नहीं है तो आप आचमनी भी ले सकते हो, पुष्पों से भी जल का छिड़काव किया जा सकता है। और ये है दोस्तों जनेऊ। हर पूजा में जनेऊ हमें नया ही इस्तेमाल करना होता है। हम लोग इकट्ठे ला के रख लेते हैं। यदि आपके पास नहीं है तो आप कच्चा सूत लेकर अपने उंगलियों पर सात बारी धागे को लपेटकर जनेऊ आप बना भी सकते हो। इस तरह से आसान तरीके से आप जनेऊ भगवान गणेश को, भगवान विष्णु को, धन्वंतरी देवता को, जिसको भी पहनाना हो आप पहना सकते हो। ये है हमारा भीमसेनी कपूर, जो कि हम आरती करने के काम में लेंगे। और इधर में ये है रोली, जिसे बहुत सारे लोग मौली भी बोलते हैं। सॉरी दोस्तों, ये है मौली के धागे, जिसे बहुत सारे लोग कलाई नारा बोलते हैं। तो ये आप कॉटन वाला भी ले ले सकते हैं, सिंथेटिक भी ले सकते हैं। और इससे छोटे-छोटे टुकड़े में कट करके आपको रख लेना है। वस्त्र के रूप में हम देवताओं को स्नान कराने के बाद समर्पित करते हैं। यदि आपके पास वस्त्र है तो आप उसे पहना सकते हो, ठीक है। तो आप इस तरह से पूजा की थाली में देखिए ये विशेष सामग्री हम आपको दिखाना चाहेंगे। ये है जौ। जब हम यम का दीपक लगाते हैं तो आसन देने के काम में आता है। और इधर में है कमल गट्टे की माला, जो कि माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप करने के लिए। ये छोटी-छोटी चीज़ें बहुत ही विशेष और ख़ास होती हैं। यदि हम इन बातों का ध्यान रखते हैं तो हमारी पूजा बिल्कुल सफल होती है। अब आइए पाठ करने के बारे में हम भी थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। देखिए ये है कनक धारा की पुस्तक और इसमें है श्री सूक्तम और लक्ष्मी स्त्रोत। तो देखिए आप पूरे लक्ष्मी स्त्रोत श्री सूक्तम का पाठ कर लीजिए या फिर इसमें से एक मंत्र उठाकर मंत्रों का जप भी कर सकते हैं।
और ये है लक्ष्मी आरती। तो कई लोग पूछते हैं कि मैम हमें किस देवी देवता की आरती करनी है, तो देखिए बहुत सारी आरती आप ना करें, भगवान गणेश का नाम ध्यान लेकर और माँ लक्ष्मी की आरती करें, क्योंकि जो विशेष पूजा हम करते हैं उन्हीं की आरती करने का विधान होता है। तो इस तरह से ये देखिए पूजा की थाली एक साथ आप कर लेंगे और पांचों दिन आपको ये थाली इस्तेमाल में आएगी। अब आइए देवी देवताओं के पूजन में अगियारी जिसे कहते हैं वो भी बहुत महत्व रखता है। तो ये है हमारा गाय के गोबर का उपला और ये हमने घर पे बनाया था नवरात्रि में हवन सामग्री। आप बताशे और लौंग से भी कर सकते हो। अब आइए दीपक के बारे में हम जान लेते हैं दोस्तों। ये हमारा घी का दिया है, यानी घी हम जलाएंगे और ये कपूर आरती के लिए है, तो इसे हम अलग कर लेते हैं। ये रुई की बाती है और लंबी वाली बाती आप ले लें और गोल वाली भी ले सकते हैं। लंबी और गोल दोनों ही बाती आप घी में डुबो कर रख लीजिए। माँ लक्ष्मी के लिए आपको दिए लगाने होते हैं सबसे पहले, और ये हैं कुछ सिक्के जो कि हम तेरह दीपों में जब लगाते हैं तो वहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। एक बड़ा दीपक आपको रखना है, उसमें सबसे पहले क्रॉस बत्ती लगानी है। ये दिया सबसे पहले आप जलाएंगे, जैसे हम लोगों के यहाँ कुल देवी के नाम से जलाया जाता है। उसके बाद फिर इसी दीपक से सारे दियों को हम रोशन करते हैं। और माँ लक्ष्मी को पांच दिए घी के लगाने हैं, बाकी आप पूरे घर में तेल के दिए लगा सकते हैं। सरसों के तेल का इस्तेमाल हम करेंगे और तिल के तेल का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और जैसे कि दो दीपक लगाने की प्रथा है, एक घी के और एक तेल की। और ये सारी रात्रि यानी कि अखंड दीप आप लगाएंगे। तो ये बड़ा दीपक है और हमने एक आगे जो लाल वाला दीपक है इसमें घी डालेंगे और इसमें तेल। तो ये दोनों दीपक आपको पूरी रात जलाना है अमावस्या की रात में। और ये है गाय ग्वालन। तो जो आप लोग पूछ रहे थे कि धनतेरस पर हम क्या लाएंगे, तो वो चौघड़िया और ये ग्वालन आपको लेकर आना है। आगे अभी हम आपको चौघड़िया के बारे में बताएंगे। तो इससे हम माँ लक्ष्मी की आरती करते हैं इस ग्वालन से, और तुलसी जी की भी, क्योंकि माँ तुलसी का भी स्वरूप माँ लक्ष्मी के लिए होता है। ये है घंटी। तो ये सभी चीज़ें उस दिन बहुत ज़्यादा दौड़ भाग होती है, इसलिए आप पहले से सभी चीज़ें अरेंज कर कर यदि रखते हैं तो बहुत आसान तरीके से और बिल्कुल मन से आप पूरे परिवार के साथ पूजा कर पाएंगे। दोस्तों तेल आपको अलग से कटोरी में निकाल के रख लेना है और उसके बाद सभी दियों में लगाना है, लेकिन पहला दिया जब हम शुरुआत करते हैं तो वो घी का ही होना चाहिए। आइए भोग प्रसाद देख लेते हैं। तो ये जो मैं आपको चौघड़िया के बारे में बता रही थी, ये है चौघड़िया और इसमें चार कुल्हड़ लगे होते हैं। हम इसमें खील, बतासे, मुरमुरे और धान का लावा, चूड़ा जिसे आप पोहा कहते हैं, और भगवान गणेश के लिए लड्डू, भोग प्रसाद और बतासे। तो देखिए जितना भी आपका भाव हो आप अपने हिसाब से भोग प्रसाद लगा सकते हैं।
और उसके बाद तांबूल चढ़ाना ना भूलें। तो जैसे कि पान के पत्ते पर लौंग, इलायची, सुपारी आदि करके हम देवी देवताओं को भोग प्रसाद के बाद तांबूल अर्पित करते हैं। और यहाँ पर कुछ पुष्प हैं, तो देखिए प्रिय पुष्प आप ले सकते हैं, जैसे कमल के पुष्प हैं, गेंदे के पुष्प की माला ले सकते हैं और हमने यहाँ पे गुलाब के पुष्प लिए हैं। तो जितने भी फूल आपको अरेंज हो आप लेकर माता रानी की चौकी को सजा सकते हैं। देखिए दक्षिणा के बारे में विशेष जानकारी है कि दक्षिणा हमें इस, इस दिन जैसे रुपए के उस तरह चढ़ाना चाहिए, सिक्कों के रूप में नहीं चढ़ाना। सिक्के आप दिए में डालें। और यहाँ पर कुछ फल विशेष हम आपको दिखाना चाहेंगे। तो ये है श्रीफल जो कि हम माँ लक्ष्मी को भोग लगाएंगे, माता रानी के पास रखेंगे। और ये है शरीफा, ये भी माँ लक्ष्मी को प्रसन्नता दिलाता है। और ये तो ऋतुफल है, आप इसे चढ़ा चढ़ाएं। और यहाँ पर आंवले का फल है, जैसे मैंने आपको धनतेरस पर तेरह आंवले का दान करने के लिए बताया था, तो इस दिन भी आपको माँ को चढ़ाना है। और ये सारे भोग प्रसाद आप स्वयं इस्तेमाल करें, आपका पूरा परिवार इस्तेमाल करेगा। और कौन सा भोग प्रसाद आपको रात्रि में रखना है वो भी हम आप पूजा वाली वीडियो में लेकर आएंगे। और यहाँ पर कुछ वस्त्र हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि मौली आप ले लीजिए, तो आप अपने हिसाब से देवी देवताओं के लिए उनके प्रिय वस्त्र भी अर्पित कर सकते हैं। तो ये पीले रंग के वस्त्र हैं, हम भगवान गणेश के लिए लेकर आए हैं। और कुछ वस्त्र माँ लक्ष्मी के लिए, यहाँ पे कुछ माला है सजावट के लिए है। वैसे तो पुष्पों की माला हम लोग चढ़ाते हैं, और कुछ श्रृंगार की चीज़ें माता लक्ष्मी को आपको ज़रूर चढ़ानी है। तो चूड़ी, बिंदी और सिंदूर ये मेन होता है, इसे आपको चढ़ा लेना है। देखिए दोस्तों, ये सारी चीज़ें जो हम भोग प्रसाद या फिर श्रृंगार की चीज़ें हैं वो हम अपने घर में ही इस्तेमाल करते हैं। जब भी लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं तो आप इसे अपने घर पे इस्तेमाल करें। और यहाँ पर पूजा की थाली हो गई है हमारी रेडी। हम आपको नमक भी दिखाना चाहेंगे, कई लोग पूछ रहे थे हमें नमक क्या करना है, तो इस तरह से पैकेट आप पूजा के चौकी के पास में आपको अरेंज करके रख लेनी है। और फिर जब ये हमारा त्यौहार हो जाता है फिर उसे हम रसोई घर में इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों इस दिन अगियारी करना ना भूलें, हम आपको एक बार फिर से याद दिला दें। और आइए हम आपको चौकी दिखाते हैं। तो यहाँ पर हमने ये अष्टदल कमल बनाकर इसके ऊपर कलश लगाया है ईशान कोण में। और इसके दूसरे तरफ ये आप देख लीजिए हमारा ये रेडीमेड कलश है, बहुत ही सुंदर भी लगता है और शुभ भी होता है। तो पूजा में कलश ज़रूर बनाएं, आप श्री कलश बनाइएगा और इस पर श्रीफल हम अर्पित करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमने दक्षिणावर्ती शंख लिया है, इसका भी पूजन करेंगे। और चांदी के सिक्कों का अभिषेक करने के लिए ये हमें इस्तेमाल में आता है, जो हमारा दक्षिणावर्ती शंख होता है। तो आपके पास साधारण शंख है वो भी आप ले सकते हो।
यहाँ पर हमने दीप कलश लगाए हैं और कुछ हमने चांदी के सिक्के और हमारे यहाँ सोने की भी पूजा की जाती है। तो चांदी के सिक्कों पर जो लक्ष्मी गणेश अंकित होते हैं उनको इस तरह से आप अरेंज कर लीजिए। जितनी भी कौड़ी हैं, साधारण सिक्के हैं, गोमती चक्र है, कमलगट्टी की माला है, वो सभी आप इस तरह से सभी चीज़ें मैंने पहले से साफ़ करके यहाँ पर रखी हुई हैं। और यहाँ पर दीप हमने लगाया है, तो अग्नेय कोण में हमने दीप लगाया है और यहाँ पर हमने श्री कलश लगाया है। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे। और ये जो हम दीप जलाएंगे, ये पूजा जब तक हम करेंगे, जब तक हम लोग जगेंगे, तब तक ये दीप प्रज्वलित रहेगा। और ये धन्वंतरी देवता हैं कलश पर। माँ लक्ष्मी के इस तरफ आप देख सकते हैं, यहाँ पर भगवान गणेश विराजमान हैं और ये सामने हमने श्री यंत्र रखा है। तो आपके पास जो भी श्री यंत्र आप रख सकते हैं। भगवान विष्णु की प्रतिमा आपको ज़रूर रखनी है। तो इस तरह से आपको पूरी चौकी अपनी अरेंज कर लेनी है और दीपावली वाले दिन आपको अपने पूजा की सभी तैयारी करते हुए विधिवत माता रानी की पूजा करनी है। और दोस्तों, इस दिन आपको रंगोली भी बनानी है। तो देखिए, आप फूलों की रंगोली बना सकते हैं, आप आटे से बना सकते हैं, जैसे भी आपके पास स्थान हो, यानी जगह हो, सुविधा हो, उस तरह से आप रंगोली अरेंज करें और माता रानी की पूजा करें। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। पूजा विधि नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएंगे। जय माता दी।